आज हम एकोलोजिकल सक्षेशन के बारे में देखने वाले स्टुडेंट्स ठीक है तो चलिए इसके बारे में डिसकस करना शुरू करते हैं यहांपे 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 यहांप में गनवाट हो जाता है यह ठीक है आप यहां पर जाए सकते हैं this is a solid black color solid अब students तो यह solid rockish type structure बना था हमारा जो यह हमारा structure बना था यहां पर lichens आने लग जाते हैं lichens something like this यहां पर तो कुछ ऐसे ही बनेंगे students तो कुछ ऐसे आने लग जाते हैं lichens ठीक है यहां भी बोल भी सकते हैं lichens start growing on this rock ठीक है क्योंकि lichens सबसे पहली species है जो इस रोक पे ग्रो करना चालू किया तो हम lichens को pioner species भी बोल सकते हैं ठीक है pioner species पहती है जो सबसे पहले आती है ठीक है जो succession में सबसे पहले आती उसको peanut species बोलते हैं, simple बात है अब जो ये liken है ना students ये acid को secret करता है acid secret करता है रोक पे, acid secret करता है ठीक है acid secret करने से क्या होते है students जो रोक है, वो fine particles में soil के particles में convert हो जाता है, soil में convert हो जाता है तूट के soils के इंदर convert हो जाता है, ठीक है कुछ ऐसे students, ठीक है देखे, soil में convert हो गया, तो हम लिख सकते है soil formation occurs by rock through acid secretion मैं इसको एक बार फिर से पढ़ देता हूँ, soil formation occurs by rock dissolving through acid secretion, ओके अब कोई confusion नहीं रहीगी students, soil formation के कारण क्या होते है कि small plants grow करने चालो हो जाते है small plants, अब देख सकते हैं जो ही small plants होते है actually, bryophytes होते है bryophytes, ठीक है तो मैंने लिख भी दिया है small plants like bryophytes start growing ठीक है और इस stage के बाद students, क्या होता है कि large trees आ जाते हैं large trees आ जाते हैं large trees आ जाते हैं ठीक है अब ऐसी students कई सारी stages आती है बहुत सारी stages आती है बहुत सारी ठीक है और बहुत सारी stages के बाद हमें मिलती है एक stable community एक stable community मिलती है इसका मतलब है कि अब जो changes हैं अब वो नहीं होंगे अब community विल्कुल stable हो चुकी है अब सब अराम से काप कर रहे हैं ठीक है यह होता है stable community का मतलब ठीक है students हमें इसको थोड़ा appropriate manner में बोले तो हम इसको climax community बोलते हैं means climax reach हो गया अब अब change नहीं होगा climax आ गया ठीक है अब movie खदम हो गई है समझ में आ रही है बात आपको कि हम अब climax community पे आ गई है stable community को ही हम climax community भी बोलते हैं ठीक है और इस पूरी process को जो पूरी process होई इसी को ही हम ecological succession बोलते हैं this whole process is called ecological succession देखे इस process को हम फिर से revise करते हैं थोड़ा सा तो यह थी हमारी process जो भी अभी हमने पूरी देखिए सबसे पहले वोलकैनी किरप्शन हुआ उससे जो है वोलकैनों जो है solid में convert हुआ फिर उस solid के उपर lycans आए ठीक है lycans को हमने pioner species बोला क्योंकि ही वो सबसे पहले आए उसके बाद lycans ने क्या किया था यहाँ पर asset secret किया asset secret करने के करण जो रोक है वो soil में convert हो गया है ना उसके बाद क्या हुआ कि soil के कारण क्या हुआ कि plants आने लगे small plants आने लगे small plants के बाद क्या हुआ large plants आने लगे है ना students और large plants के बाद क्या हुआ कई ऐसी बहुत सारी चीजे हुई बहुत सारी stages आई बहुत सारी stages बहुत सारी stages आई और finally हम हमारी climax पर पहुच के and we call it climax community ठीक है students और हमने इस पूरे process को क्या बोला ecological succession बोला students ठीक है तो students climax community से पहुचने से पहले हमारे बीच में कई सारी stages आई है न ये सारी stages आई दी हमारे बीच में है न तो जो ये सभी stages होती है climax community से पहुचने से पहले तक की इन सभी stages को हम बोलते है सीरे तो आपको ये याद रखना है कि climax community से पहुचने तक की पहली जितनी भी stages आती है बीच में उन सब को हम सीरे बोलते है ठीक है so I hope कि आपको ecological succession का मतलब समझ में आया होगा ठीक है तो इतना ही है ecological succession में तो इतना ही थी बात समझने की थैकि और वाच्छें इस विडियो